नमस्कार दोस्तों, Kangana Ranaut के twitter अकाउंट को सस्पेंड कर दिया गया है और twitter की माने तो ये कुछ दिन के लिए नहीं बल्कि परमानेंट सस्पेंशन है। अगर ऐसा है तो ये डोनाल्ड ट्रंप के सस्पेंशन के बाद दूसरा सबसे बड़ा सेलिब्रिटी अकाउंट सस्पेंशन है twitter का जो twitter ने आज तक किया है। वैसे पिछले कई सालों से Kangana Ranaut हमेशा ही कंट्रोवर्सीज में रही हैं। हर हफ्ते वो कुछ ना कुछ ऐसा लिखती हैं जो या तो कंट्रोवर्शियल होता है या नफरत फैलाता है लोगों के बीच में या फिर सिंपली स्टूपिड होता है। अभी पिछले कुछ दिन पहले उन्होंने tweet किया था कि अगर लोगों को मेडिकल ऑक्सीजन की कमी है तो लोगों को जाकर पेड़ उगाने चाहिए जिससे ऑक्सीजन आ जाए। मतलब क्या लॉजिक है यहां पर। कभी वो फार्मर्स को टेररिस्ट से कंपेयर करती थी तो कभी मेंटल इलनेस या डिप्रेशन का मजाक बनाती थी। मतलब इतनी कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स हैं उनकी कि तीन घंटे की एक पूरी पिक्चर बन जाएगी इस पर। लेकिन स्टूपिड और कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स देना अकाउंट सस्पेंड करने के पीछे रीजन नहीं हो सकता और होना भी नहीं चाहिए। प्रॉब्लम तब आती है जब देश में नफरत फैलाई जाती है, लोगों को भड़काया जाता है वायलेंस करने के लिए। Kangana Ranaut का जो problematic tweet था जिसके बाद उन्हें सस्पेंड किया गया वो ये था, we need super gundai to kill gundai, Modi ji please show your Virat roop from early 2000। कुछ लोग मानते हैं कि ये tweet एक ऑब्वियस रेफरेंस है 2002 के गुजरात दंगों का। अब हम सब जानते हैं दोस्तों कि हमारे प्रिय मोदी जी का कोई हाथ नहीं था 2002 के गुजरात दंगों में। मतलब कुछ लोग अभी भी मानते हैं कि उनका हाथ था, लेकिन जितने भी मोदी सपोर्टर्स हैं वो हमें सालों से कन्विंस करने की कोशिश करते आए हैं कि मोदी जी का कोई हाथ नहीं था, उन्हें ब्लेम नहीं करना चाहिए 2002 के दंगों के लिए। तो यहां पर Kangana Ranaut कैसे मोदी जी को ऐसा रूप धारण करने को कह सकती हैं जो कभी एग्जिस्ट ही नहीं करता था? किसकी बात कर रही है यहां पर? ये ये ना सिर्फ नफरत फैला रही है बल्कि हमारे प्रधानमंत्री को डिफेम भी कर रही हैं और फेक न्यूज भी फैला रही हैं। twitter का कहना है कि इनके अकाउंट को परमानेंटली सस्पेंड किया गया है for repeated violations of Twitter rules, यानी ये एक tweet नहीं है जिसकी वजह से सस्पेंड किया गया है। पिछले इनके कई ऐसे ट्वीट्स आए हैं जो वायलेट करते रहे हैं twitter रूल्स को और फाइनली अब जाकर सस्पेंड किया है। कौन से रूल्स? twitter का कहना है कि हेटफुल कॉन्डक्ट पॉलिसी और अब्यूजिव बिहेवियर पॉलिसी इनकी, मतलब सीधा सीधा कहें तो नफरत फैलाने के लिए और हेट फैलाने के लिए अकाउंट सस्पेंड किया गया। twitter यह भी कहता है कि ये अपने सारे रूल्स को इम्पार्शियली अप्लाई करते हैं हर किसी पर। ये रूल्स सबके लिए बराबर हैं जो लोग twitter इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये चीज हम सब जानते हैं कि ये रूल्स कितने इम्पार्शियली अप्लाई किए जाते हैं। अकाउंट सस्पेंड होने के बाद Kangana Ranaut ने क्या रिस्पॉन्स दिया इस इशू को लेकर, वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये कहती हैं कि a white person feels entitled to enslave a brown person. मतलब इनका कहना है कि हमेशा से ही इन व्हाइट लोगों की आदत रही है कि हम ब्राउन लोगों को इंस्लेव करते रहे, हमें स्लेव्स की तरह ट्रीट करते रहे। मतलब कहां से स्किन कलर कैसे बीच में आ गया इस पूरी सिचुएशन में?
कुछ भी, कुछ भी।
इनके ओरिजिनल tweet का कॉन्टेक्स्ट था West Bengal में हो रहा पोस्ट पोल वायलेंस, जिसके रिस्पॉन्स में इन्होंने ये tweet किया था। हम सब जानते हैं कि West Bengal में मल्टीपल इंस्टेंसेस देखे गए हैं वायलेंस के इलेक्शन रिजल्ट्स के बाद। BJP एलेज करती है कि ढेर सारे BJP वर्कर्स के घरों को पर अटैक किया गया, वैंडलाइज किया गया और घरों को जलाया गया। छह से ज्यादा BJP वर्कर्स मारे गए इस वायलेंस में। एक इंस्टेंस में एक औरत की मौत हो गई अपने बेटे को बचाते वक्त। BJP ऑब्वियसली TMC के गुंडों को ब्लेम करती है इस वायलेंस के पीछे।
दूसरी तरफ TMC का कहना है कि उनके भी पांच वर्कर्स की मौत हो गई है। दो पार्टी वर्कर्स तब मारे गए जब वो एक BJP डोमिनेटेड एरिया से गुजर रहे थे और BJP वर्कर्स ने उन TMC वर्कर्स पर हमला किया। सीपीआईएम भी कहती है कि उनकी पार्टी ऑफिस और उनके सपोर्टर्स के घरों पर आग जलाई गई, अटैक किया गया। कुछ बेशर्म लोग इस वायलेंस को इस्तेमाल कर रहे हैं यहां पर भी पॉलिटिक्स खेलने के लिए और फर्जी खबरें फैला रहे हैं। जैसे कि एक ये फेक न्यूज बड़ी पॉपुलर हुई थी इस West Bengal Violence को लेकर। लेकिन आपको यहां पर सोचना यह जरूरी है दोस्तों कि BJP वर्कर्स और TMC वर्कर्स से ज्यादा यहां पर 10 से ज्यादा इंसानों की हत्या हुई है, इंसानियत की हत्या हुई है। ऑब्वियसली कोई भी आम आदमी इस सिचुएशन को देखकर कहेगा कि यहां पर वायलेंस नहीं होना चाहिए, लोगों को शांति बनाए रखनी चाहिए, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया जाना चाहिए। लेकिन Kangana Ranaut का रिस्पॉन्स क्या था? यहां पर गुंडागिरी हो रही है, वायलेंस हो रहा है, तो उसके रिस्पॉन्स में और सुपर गुंडागिरी होनी चाहिए और ज्यादा वायलेंस होना चाहिए। मतलब क्या ये देश में एक सिविल वॉर की सिचुएशन बनाना चाहती है? रियलिटी यही है दोस्तों कि वायलेंस के रिस्पॉन्स में जितना और वायलेंस होगा, ये चीजें फिर एक्सपोनेंशियली बढ़ती ही जाएंगी। कोई अच्छी चीज नहीं है वायलेंस के रिस्पॉन्स में और वायलेंस करना। लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया जाना चाहिए यहां पर। और मैं सीधा कहूंगा कि मेरी राय में रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है चीफ मिनिस्टर Mamata Banerjee पर। स्टेट गवर्नमेंट में पुलिस उनके कंट्रोल में है, तो उन्हें इसके लिए अकाउंटेबल ठहराया जाना चाहिए अगर लॉ एंड ऑर्डर सही से मेंटेन नहीं होता है तो। लेकिन एक लेसन यहां पर आप लोगों के लिए भी है। जब आप लोग सोशल मीडिया पर कोई भी फोटोज, वीडियोज या पोस्ट शेयर करते हैं इन दंगों की, वायलेंस की, लोगों की डेथ की, जरा उसे एक बार वेरीफाई कर लीजिए, क्या उस चीज को अलग अलग reputable main stream media organisations में उसके बारे में पोस्ट किया गया है, या फिर आप उन्हें फर्जी पेजेस से उस खबर को देख रहे हैं। क्योंकि इंस्टाग्राम और फेसबुक पे कई ऐसे फेक न्यूज फैलाने वाले पेजेस हैं जो चीजों को एग्जैजरेट करते हैं, कहते हैं कि ये देखो यहां पर सौ से ज्यादा वर्कर्स मारे गए, जिससे कि आपके अंदर नफरत फैले। इनका मेन एम न्यूज बताना नहीं होता आपको, इनका मेन एम होता है आपके अंदर नफरत फैलाना और वायलेंस भड़काना। तो एक तो शेयर करने से पहले जरा वेरीफाई कीजिए और दूसरा जरा सोचकर देखिए, जब आप कुछ ऐसा शेयर करेंगे तो उसको देखने वाला इंसान, उसको पढ़ने वाला इंसान, क्या उसके अंदर नफरत जागेगी और वायलेंस और भी ज्यादा करने लगेगा वो? क्या वायलेंस की सिचुएशन और बिगड़ जाएगी उसको शेयर करने से, या फिर वायलेंस कंट्रोल में आएगा उसको शेयर करने से? इंसानियत के बारे में सोचिए। धन्यवाद।